हलो दोस्तों, रीटर्स बुक शम्में आपका फिर्श स्वागत है हमारी आज की वीडियो बुक थिंक और ग्रो रिच तो आए शुरू करते हैं नेपोलियन हिन की बुक थिंक और ग्रो रिच है मतलब की सोचिया और अमीर बनिये तो बात ऐसी है कि लेखक एक छोटे बच्चे थे जब एंड्रियो कानेगी जी ने उन्हें एक राज बताया एक ऐसा राज जिसकी बतौलत 500 लोगों ने अपनी किसमत खुद लिखी नेपोलियन हिल ने इसे 20 सालों तक ढोड़ते रहे और आखिर में उन्हें पता चला कि सरसे तो किसी भी प्रोफेशन या कैरियर में मिल सकती है और एक अनपड या कम पड़ा लिखा इंसान भी अमीर बन सकता है और ये सिक्रेट लेखक अपने रीडर्स के साथ बाटना चाहते हैं कि आखिर कैसे 500 अमीर लोगों को अपने जिंदगी में इतनी बड़ी सफलता मिली और ये सिक्रेट सिर्फ उनके लिए हैं जो इसे जानने के लिए तयार है जिन्होंने ये सिक्रेट अपलाई किया उनका अमीर बनने का सपना पूरा हुआ है लेकिन ये ऐसे ही आसानी से नहीं हो सकता आपको इसके लिए कुछ ऐसा तो करना पड़ेगा और इस किताब में आप ये जानेगी कि सक्सेस पाने के लिए क्या और कैसे करना है कैसे और कब से सुरुआत करनी है वैसे हाँ ये सच भी है कि कोई भी सफलता पा सकता है लेकिन सिर्फ उसे ही मिलेगी जो इसे एक्शुली में फालो करेगा तो इस किताब के हर चैप्टर में वाई तेरा स्टेप्स बताये गए है जिने नेपोलियन हिल ने अमेर बनने के लिए रिकमेंड गिया है कोई भी इंसान इन इस्टेप्स को फालो करके अपनी जिन्दगी को सक्सेस्फुल बना सकता है अगर आप भी अपनी जिन्दगी में पैसा, मान सम्मान, प्रसनालिटी और सुकून और खुसी चाहते हैं तो इसका राज अमेर लोगों से जान सकते हैं और जैसे जैसे आप तेरा इस्टेप्स पार करेंगे, उस सिक्रेट के आप करीब आते जाएंगे तो आप तयार हो जाएं, क्योंकि जो मौका आपके हाथ लगने वाला है, वो आपकी लाइफ को बदल करके रख देगा नेपोलिन हिल ने इस सिक्रेट का एक किलो भी दिया है, कि सबकी तरक्की और अमेरी की सुरुवात के पीछे एक आइडिया है तो क्या आप जानते हैं, पहले इस्टप के बारे में जो है इक्षा यानि की डिजायर, यह सब्द सुनते ही, आपके दिमाग में बहुत सारे इक्षाय आने शुरू हो गई होगी तो इच्छों को पूरा करने की बात की जाये तो इस इस्टप को ध्यान में रखना बहुत जुरूरी है कहने का मतलब ये, जब आप किसी को पूरे दिल से चाहते हैं, वो हकीकत बन करके आपके सामने आ जाती है अपने सपने के बारे में लगातार सोचने से, आप उसे पाने के रास्ते डूनने लगते हैं एक धर्म है, जिसे money conscious कहते हैं, जिसका मतलब है, पैसे के पीछे दिवाना होना आपके मन में खुब पैसा कमाने की इच्छा है, यह दिमाग की हालत हैं यानि, state of mind, जहां आप पहले से ही खुद को अमेर समझने लगते हैं जब आप money conscious बनते हैं, तो पैसा कमाने लगते हैं और हम यहाँ पर 6 steps बता रहे हैं, जो कि पक्का आप money conscious बन जाएंगे पहला तो यह है कि आप किनना पैसा कमाना चाहते हैं, सोच लीजिए लेकिन इसके लिए यह बोलना काफी नहीं होगा कि मुझे बहुत सारा पैसा कमाना है आपको एक fix amount तो सोचना ही पड़ेगा, जैसे कि 1 लाग, 10 लाग या एक करोण जितना भी amount है, fix amount सोच का रखिए, ताकि आप अपना सपना सच में पूरा कर सके दूसरा step है कि आपको यह तैक करना होगा कि कितना पैसा कमाने के लिए आप क्या कर सकते हैं क्योंकि मुख्त में कुछ मिलने से रहा और तीसरा step है कि वह तारीख, वह डेट डिसाइड कर लिजिए, जिस दिन आप अपने सोचे हुए रखम को पा सकेंगे और चौता step होगा एक ऐसा खास प्लान सोचना, जिससे कि आप ऐसा कमा सकें और एक और प्लान करने के बाद आपको बिना जिज़के उस रास्ते पर आगे बढ़ना है और आपका पाचवा step होगा कि आप अपना फुल प्रूफ प्लान कहीं लिख लें कितनी रकम आप चाहते हैं, कब तक चाहते हैं, और आपका प्लान क्या होगा या हर एक चीज एक पेपर पर लिख लीजिए और आखिर में जो छटा step है, अपने statement को एक दिन में दो बार पढ़ें और याद करें, जी हाँ अगर सच में आपके अंदर अमिर बनने की ख्वाईस है, अमिर बनने की इच्छा है तो आपके लिए इन steps को follow करना कोई भी मुस्किल काम नहीं है इस तरीके से आप देखेंगे और महसूस करेंगे और यकीन भी कर पाएंगे कि आपके पास पैसा है इसे दोहराते रहें और आप money conscious बन जाएंगे वैसे एक बाद याद रखें हर बड़ी achievement हासिल होने से पहले वह एक सपना ही लगता है तो यह थी पहले step में इच्छा यानि की डिजायर की बात और आगे दूसरा step है faith यानि की विश्वास कहने का मतलब या है कि universe में एक ऐसी ताकत है जो हमें उन चीजों के पास ले आती है जिन पर हम यकीन रखते हैं जब हमें positive ख्याल आते हैं तो हमारे साथ automatically सब कुछ अच्छा होने लगता है लेकिन जब हम negative सोचते हैं तो बुरे से बुरे चीजें छोटी से छोटी सब अपने आप होने लगती हैं अब देखा जाये तो बैड लग या बुरी किस्मत जैसी कोई चीज होती ही नहीं बस हम किस पर यकीन करते हैं वह मायने रखता है कुछ लोग बिना वज़य बदकिस्मत मानने लगते हैं और कुछ लोग खुद को गरीबी समस्ते रहते हैं अगर हमें यह हकीन होने लगे की हम अपने हालात नहीं बदल सकते तो इसका मतलब एकदम साफ है की हमने अपनी बदकिस्मती खुद लिखी है क्योंकि जैसा हम अपने दिमाग को बनाएंगे वही चीज हकीकत में होने लगेगी अप सोचिए अगर आप अपने दिमाग बद डर और सक पाइदा कर लें तो आप हमेशा डरते ही रहेंगे और अपने आप पर भरोशा नहीं रख पाएंगे और ऐसा करके आप एक धायरे में बाद रहें हैं जिससे की बाहर आना बहुत मुश्किल होगा तो money conscious बनने के लिए खुद पर वरोशा रखना बहुत जुरूरी है याद रखे कि आप हर पल खुद को अमेर देखें महसूस करें और इस बात को मानें खुद पर यकिन रखें कि एक दिन आप बहुत सारा पैसा कमाएंगे जो लोग हर बात पर बोलते हैं कि तू बहुत गरीब है ऐसे लोग कभी अमीर नहीं बन पाते जो हम बनना चाहते हैं ना खुद पर यकिन करके ही बन सकते हैं जैसे बिचार जैसे थोट हमारे दिमाग में भरेंगे वही एक दिन हमारी सच्चाई बन जाती है तो कहने का मतलब यह है कि मर्जी आपकी है कि आप गरीबी जुनते हैं या अमीरी तो एक बार अपने मन में अमीर बनने के ख्याल बैठा लीजिए अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आपका यकीन आपके लिए सारे लिमिंटेशन को हटा करके आपको सकसर दिला देगा लेकिन इस सफलता को पाने के लिए आपको एक और काम करना होगा और वह है तीसरा स्टेप आटो सजेशन हमारा सबकॉंसेस दिमाग एक्चुली में एक उपजाओ जमीन की तरह है हम अगर इसमें काम के भीज नहीं डालेंगे तो इसमें घास पोस उगने लगेंगे इसलिए हमें आटो सजेशन या फिर सल्फ सजेशन अपनाना होगा ताकी हमारे दिमाग में बेकार का कछ़रा न उगे हम खुद इतने काविल है कि अपने सबकॉंसेस माइंड में आने वाले ख्यालों को चुन सकते हैं हमारा येही सबकॉंसेस माइंड हमारी सोच को हकीकत बनाता है लेकिन ऐसा करने के लिए हमें आटो सेजेशन से इस तक पहुँचना होगा इसलिए तो कहते हैं आप अपने दिमाग को हमेशा पॉश्टिव थार से भर कर रखिये और जब हम इस पर कंट्रोल नहीं कर पाते हैं तभी हमारी हार होती हैं ये बात हर दिन दो हराए यह कि आप क खुद को एक अमीर और सफल इंसान समझना शुरू कर दीजिए अपने गोल तक पहुचने का प्लान आपके सबकॉंसेस मैंड में ही है और बस आटो सेजेशन की प्रैक्टिस करते रहे ताकि आपका प्लान आपके पास खुद बहुद आ सके और हां इस कोशिस में कभी भी ह सब्सक्राइब की जो है इस समझने की कोशिस करते हैं इस इंसीडेंट से तो हेंडरी फोड का नाम तो आपने शुना ही होगा तो इनके पास कोई फार्मल एजुकेशन नहीं थी लेकिन उन्हें आटो मोबाइल के बारे में बहुत अच्छी खासी नालिज थी तो हुआ हेंडरी वाकई में इग्नोरेंट है अदालत में उनके उर्पटंग सवालों से कोट परसान हो गये थे फिर उन्होंने जवाब दिया कि जो भी सवाल आप मुझसे पूछना चाहते हैं उनका जवाब देने के लिए मैं यहां एडमिन को बुला सकता हूँ अब क्या मुझे कि जब मैं आदमियों को काम पर रख सकता हूँ जो मुझे हर बात की जानकारी दे तो मुझे अपने दिमाग में इतनी नौलेज पढ़ने की क्या जरूरत फोड की इस जवाब से अधालत में सनाटा चा गया फोड के पास कोई खास जैनल नालेज नहीं थी मगर अपने काम क खास नालेज जरूर थी उसे यह मालूम था कि उसका गोल क्या है तभी तो जो लोग जादा पड़े लिखे नहीं होते फिर वी वे सक्सेस्फुल होते हैं तो जो चीज हम जनरल नालेज पढ़कर या स्कूल में सीखते हैं अक्सर हमारे उतने काम नहीं आते जब तक कि हम अ अच्छी तरह से हासिल कर सकते हैं जूकि आगे चल करके आपके बिजनेस में काम आ सकती है और वैसे भी सीखना केवल स्कूल तक ही नहीं होती आप जिंदिगे में किसी उमर में कुछ भी सीख सकते हैं चाहें आप फैमली वाले हैं या फूल टाइम जॉब कर रहे हो अपने कंपनीज भी एमपलाइस को रखते टाइम एजुकेशन तो देखती ही है साथ ही उनके प्रिस्नालिटी पर भी गौर करते हैं आप किस तरीके से लोगों से कस्टमर से पेस आते हैं यह सिचुएशन को कैसे हैंडल कर पाएंगे यह सारी बाते भी देखी जाती है कोई यही मुकाम हासिल कर ले मगर सकसे तो तभी हासिल होती है जब आप जिंदिगी में कुछ न कुछ शेकते रहते हैं और इसी के साथ अब आगे बात करते हैं पांचवे स्टिप के बारे में जो है इमेजिनेशन यानि की कलपना करना तो आएए इससे समझते हैं एक कहानी से बहुत पुरानी बात है एक बार एक बूरा देशी डाक्टर एक कैमिस्ट की दुकान पर गया उसने दुकान में काम कर रहे कलरक से कहा कि उस डाक्टर के पास यानि की उसके पास एक कैटल एक लकडी का पैडल है जिससे की कैटल में बन रहे ड्रिंक को गुनाया जा सकता है वह है और एक मैजिक फार्मूला भी है और इन तीनों चीजों का इस्तेमाल करके वह कलर्ट अमीर बन सकता है इसके लिए उस डॉक्टर को 500 डॉलर देने होंगे अब यह सुन करके उस कलर्ट ने अपनी जिंदिगे भर की सेविंग उस डॉक्टर को डे डाली और 500 डालर में वह तीनों चीजें खरीद ली डाक्टर ने 500 डालर कलर्ट से लिए और वहाँ से चला गया क्योंकि इन पैसों से वह डाक्टर अपना सारा कर्ज उतार कर आराम से रह सकता था अब उस जवान कलर्ट ने अपनी लाइफ सेविंग फार्मूले पर इन्वेस्ट कर दी थी उसने उन तीनों चीजों को मिक्स करके मैजिक फार्मूला बनाया उस कैटल में उसके हाथ एक किस्म का सोना लगा था जिससे की सुगर इंडेस्ट्री चलाई गई और जिसके वज़ा से लाखों लोगों को रोजगार भी मिला इसने साउथ की एक छोटे से सायर को बिजनेस कैटल बना डाला इस तरीके से वह पुरानी कैटल सारी दुनिया में काम आए और आप जानते हैं उस कैटल में क्या मिक्सर बना था उसका नाम था कोको कोला जी हाँ उस मिक्सर में जो चीज बनी वह कोको कोला थी और जिसने मिक्सर बनाया उस कलरक का नाम था आसा कांडला लेकिन कोको कोला की सफलता की सिक्रेट तीन चीज़ों का मिकसर नहीं था वैँ थी आशा कैलेंडर की इमैजिनेशन, जी हाँ आप बिल्कुल ठीक सुन रहे हैं, हमारी चाहतों को पूरा करने के लिए इमैजिनेशन की जरूरत पढ़ती है हमें कलपना करनी होती है टाकी वह हकीकत बन पाए जू चीज आपको सफल होने से रोक रही है वह सिर्फ आपकी अपनी सोच है सोच बदलिए अपनी इमेजिनेशन को इस्तिमाल कीजिए और फिर देखिए कमाल कोको कोला एक आइडिया पर चलाता आज जू जितनी भी चीज़ क्रिटिकल को जहल सकें इसमें आपको हार निराशा और डिस्करेजमेंट भी मिल सकती है तो इन सब बातों के लिए तयार रहें अपने आइडिया को अपना जुनूर बना लीजिए बिना रुके लगाता है इस पर काम करते रहें इसे असलियत का जामा पहना दीजिए तभी यह कि जब तक आपके पास कोई पका प्लान नहीं है आप सफल नहीं हो सकते ऐसे लोग डूड़िये जो आपके प्लान में आपकी मदद कर सकें जब आप लोगों की मदद लेंगे तो जाहिर सी बाते की बदले में आपको कुछ फायदा या कंपन्स्रिशन देना पड़ेग क्योंकि एक इंसान में हर चीज, knowledge, experience या ability नहीं होती सक्सेश पाने के लिए औरों के सहयोग और perfect harmony की जरूरत पड़ेगी और इस बात का ध्यान रखिये की प्लान पर काम करने से पहले अपने गुरूप के सभी members की राय ली जाए अगर पहला प्लान फेल हो जाता है तो दू कर सजार बार कोशिस की थी तब जाकर कि वे light bulb बनाने में काम्याब हुए थे तो बार बार fail होने के बाद भी great investor बन पाये और वैसे बी जो हार मानता है वे कभी भी हार नहीं मानता जो हार मान लेते हैं उनमें जुनून की कमी होती है लिकिन हारने के बाद भी नय plans बनाने व नाम आज किसी को पता ही नहीं होता जब आप फेल होते हैं तो उसकी वज़ा ढूड़िए इससे बहतर बनाने के लिए क्या कर सकते हैं आप एक नया फुल प्रूप प्लान बना कर उस पर नए सिरे से काम करें और इसी के साथ थोड़ा और आगे बढ़ते हैं साथवे स्टेप की तरफ जो है डिसीजन यानि के निर्ड़ा लेना फोर्ड मोटर्स की मौडल टीवन किसी जमाने में दुनिया की बसूरतकार मानी जाती थी हैंडरी फोर्ड को उनकी कंपनी के एडवाइजर ने इस कार का डिजाइन बदलने की सलाय दी लेकिन फोर्ड नहीं माने और होती है कभी हां कभी ना करने वाले हमेशा गरीव और फैलियर ही रहते हैं जब आप तुरंट फैसला करते हैं तो उन पर तुरंट काम भी शुरू कर देते हैं क्योंकि धेर करने से सिर्फ पैसा और वक्त ही बरबाद होता है और रिजल्ट कुछ हाथ नहीं आता तो से लोगों की बातों से इंफ्लेश नहीं होते बलकि खुद के आइडिया पर वरोशा रखते हैं ओपिनियन इस दुनिया की सबसे सस्ती चीज है कोई भी किसी को भी मुफ्त में सलाह देने के लिए तयार रहता है अगर आप हमेशा लोगों से राय मांगते रहेंगे तो बाता तर लोग आपको ऐसे वाहियात ओपिनियन देंगे जो आपको डिस्करेजमेंट ही देगी ना कि मोटिवेट करेगी चाहे वैं आपके पक्के दोस्त हो या फिर रिष्टिदार ही हो क्यों ना हो सिर्फ मास्टर माइंड ग्रूप के साथ काउंसिलिंग करें सिर्फ आ आपके पास खुद का एक दिमाग तो है आप इसे इस्तेमाल करें सक्सेशफुल बनने के लिए जो आग आपके अंदर है उसके पुकार सुने अच्छे फैसले लेने का मतलब या है कि आपको क्या चाहिए यह बात आप जानते हैं और वैसे भी दुनिया का दस्तूर है कि य परसिस्टेंस यानि की बेसक धीरे धीरे मंगर लगातार बारते रहें जी हां आखिर कहीं से तो चलना ही होगा तभी तो सफलता एक दिन हाथ लगीगी लगातार अपनी मंजिल की तरफ चलने से पहले अपनी मंजिल को चुन लीजिए आप क्या हासिल करना चाहते हैं और क् इस प्लान में आपकी मदद कर रहे हैं उन सातियों के साथ अच्छा रिलेशन मिंटेंड करें अपने विल पावर को प्रकलें फिर अपने प्लान पर फोकस करें और सबसे पहले जरूरी है कि अपने मन का डर भागा दे जो डरता है वह कुछ नहीं कर पाता और वैसे भी कित प्लानक से तो मिल नहीं जाते लेकिन हम अपना बिक बिक पा सकते हैं जब हम इसके लिए एक प्लानिक करते हैं और उसके रास्ते पर लगतार आगे बढ़ते रहते हैं और कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिन्होंने अपने इस ड्रॉंग डिजायर और खास प्लान से यह मौक कई बार तो ऐसा लगता है कि कोई छुपा हुआ गाय हमें प्रखने के लिए हमारे रास्ते में बहुत सारे रुकावटे डाल रही है हमारी हार हमारे विल पावर को प्रखने का बस एक तरीका है जब आप बिना रुके लगातार आगे बढ़ने की याद बना लेते हैं तो ह और कभी भी आपके रास्ते की रुकावर नहीं बनेगी फिर जो कुछ भी आपने सोचा है उसे पूरा करके ही रहेंगे तो बस यूँ हुई आगे बढ़ते रही हैं और हम भी आगे बढ़ते हैं नवे स्टिप की तरफ जो है पावर आप मास्टर माइंड एक कहावात है कि इस पावर मगार सिर्फ इसके धंपरा के लिए आप आम यह नहीं बन सकते आपकी नौलेज सभी पावर बनती हैं जब इसे अपने गोल को पाने के लिए इस्तेमाल किया जाए मास्टर माइंड ऐसे लोगों का ग्रूप होता है जो आपकी नौलेज को बढ़ा सकती है ताकि वह आपकी पावर बन सके इन लोगों की इच्छा और मकसद वही होता है जो आपका है इस बात को हम इलेक्ट्रिक बैटरी से समझते हैं एक सिंगल बैटरी थोड़ी सी ही इनरजी देगी लेकिन जब एक से ज़्यादा बैटरी हमारे पास हो तो हमें लंबे समय तक उनकी ए इंसान थे लेकिन उन्होंने अपना बिजनेस ऐसे 50 भरोशेमंद लोगों के साथ मिलकर चलाया जो उनके मास्टरमाइंड थे उन्होंने थामस एडिशन के साथ भी दोस्ती रखी थी फोड ने इन भरोशेमंद और महन दोस्तों के साथ बहुत ही मिलनसार और सहयोगी रिष एक मास्टर मांड ग्रूप से जुनने के बहुत से एकोनॉमिक फादय तो हैं भल्कि मांद्शी ग्रूप से भी फाइदे मंद हैं। जब भी दो दिमागी ताकत आपस में मिलती है तो एक नई अंदेखी ताकत पैदा होती है जो उन दोनों दिमाग के साथ मिलकर तीन दिमाग जितनी ताकत पैदा करती है तो जाहिर है कि एक गुरूप में इतने दिमाग होंगे तो एक अकेला दिमाग की ताकत को भी बढ़ा लिए अगर गुरुप के लोगों के बीच अच्छा वर्किंग रिलेशन सीफ है तो वह मिलकर के किसी भी इंडिवेजली ज्यादा अचीव कर सकते हैं वे मिलकर के कमाल कर सकते हैं क्योंकि एक अकीले इंसान की तुलना में उनकी ताकत कई गुना बढ़कर होती है तो Mastermind के बारे में जाल लिया और आगे बात करते हैं 10 वे स्टिप के बारे में जो है The Mystery of Transmitration Transmutation उसे कहते हैं जब energy एक form से दूशरे form में बदल दी है Six इंसान के सबसे बड़ी सबसे ताकतवर motivation होती है Six Transmute का मतलब है की हम अपनी Six energy को कई और productive कामों में इस्तिमाल कर सकते हैं क्योंकि इसमें बहुत power होती है Creativity और business के लिए Six energy का बहतरीन इस्तिमाल हो सकता है Six एक natural चीज है और यह इंसान की जरूरत की चीजों में भी सामिल है आप इससे मुह नहीं मोड़ सकते अगर इसे काबू में नहीं किया जाय तो यह एक destructive हतियार बन जाता है लेकिन अगर इसे willpower की तरह इस्तिमाल किया जाय तो इससे बहुत कुछ अचीब किया जा सकता है जितने भी successful musician है, वकील है, artist है, businessman है उन्होंने अपने इस सरीर के भोग का इस्तिमाल अपनी creativity में किया और वह महान बने Mind को प्रेडित करने के कई तरीके हैं जैसे की सराब, drugs या आपके मन का डर लेकिन इन सब में six ही सबसे strong है जो इंसान इस पर control नहीं रख पाता वह अकसर जुर्म, गरीबी और बधाली में जीता है जिसने भी इस ताकत का सही इस्तिमाल किया उसका हमेशा भरा हुआ है और वह एक genius बनकर उभरता है और वह ऐसे भी genius इंसान किसी plane के pilot जैसा होता है वह पहाडों और पेड़ों के उपर से जाता है वह उची उडाने लगाता है six और खाना हमारे जिन्दगी में उचे पहाडों और पेड़ों की तरह है एक genius इन से भी problems को पार करके खुद को आजाद कर लेता है अब वह अपनी creativity imagination को बहतर इस्तेमाल करके खुद के लिए की गई तरिक्की के राश्ते खोल सकता है हमारे creativity imagination six distance की तरह है जितना ज़ादा हम उसे use करेंगे यह उतनी ही अच्छी होती जाएगी creative imagination की practice से successful लोग और ज़्यादा समझदार और ज़्यादा productive बन जाते हैं एक study से यह proof हुआ है कि successful लोगों में strong sex energy होती है लेकिन वो इस energy को वहाँ पर apply करते हैं जहां उन्हें creative outlet की जरूरत होती है जितने भी गाने, टप्टाएं या nobles हैं उनमें love और sex का ही जिक्र है आपके अंदर की करिश्मा और confidence आपकी sex और आपकी sex अपील से ही जलगता है आप किसी भी artist या business man को देख लीजे आप खुछ समझ जाएंगे आप भी अपने अंदर की potential को creative imagination के लिए यूज कर सकते हैं अपने sexual energy बहार निकालने के लिए कोई ऐसा जरिया ढूड़ो जूकि creative हो ना कि उससे शरीर की भूख समझ कर सांथ करते रहे आप सोच भी नहीं सकते कि आपके दिमाग में कितनी सकती है इसका कोई अंत नहीं है इसलिए इसे खुद को महन बनाने में लगाए और साथ ही अपनी sexual energy के advantage से नई उचाईयों में ले जाईए और अमीर बनिये अब आगे बात करते हैं एक ग्रामे इस्टक के बारे में जो है subconscious mind हम सब जानते हैं subconscious mind पर हमारा कोई काबू नहीं होता लेकिन वही वह हिस्सा है जो हमारे सारे इच्छाएं भावनाएं और फैसले लेने की ताकत को कंट्रोल करता है हमें बस यह करना है कि हम अपने मन को हमेशा पास्टिव विचारों से भरा रखें दीरे दीरे यह पास्टिव थार्ट्स हमारे सबकॉंशेस माइंड में बारते चले जाएंगे और यह एक तरीका है जो दीरे दीरे हमें सेक्सेस की ओर ले जाएगा अपने सबकॉंशेस माइंड को इंप्रूफ करने के लिए अपने दिमाग में यकीन, प्यार, शिक्स, जोस, रोमाज और उमीश से भरे थार्ट्स लाए कभी भी अपने दिमाग में बेकार का डर, किसी से नफरत, जलन और बदले की भाउना या लालच और अनविश्वास जैसे थार्ट्स को न रखें कोशिस कीजिए कि यह निगेटिव थार्ट्स आपके दिमाग में न आए लेकिन निगेटिव सोचने से आपको कभी भी सकसेज नहीं मिल सकती और ना ही आप अमीर बन सकते हैं इसे आप और ज्यादा गरीबी के दल्दल में डूप जाएंगे अभी आपके पास खुद का परशनल ग्यान है जिसके दम पर आप सकसेज पा सकते हैं आप जानते हैं कि कैसे अमीर बन सकते हैं हारग कि वह प्लान आपके सब कौनसे समन में बंद पड़ा है उस तक पहुचने के लिए आपको पहले निगेटे थोट्स से छुटकारा पाना होगा तो सबसे पहले पास्टे थोट्स को अपने दिमाग में लाने की कोशिस कीजिए ताकि आप इसे और बहतर समझ सकें हर दिन छोटी छोटी बातों से शुरुआत करें अपनी चाहतों को प्यार, सेक्स, उमीद, रोमाज, जोस और खुसियों को अपनी आदद बना ले और लालच, डर, गुस्सा, जलन और बदले की भावना से छुटकारा पाए अब आगे बढ़ते हैं ब्रावे इस्टेप के बारे में उनके बारे में सोच करके आप अपने शफर की सिरुवात कर सकते हैं आपकी इच्छा से ले करके आपकी इमेजनेशन तक और आपकी असिस्टन तक हर चीज की प्लानिंग आप अपने दिमाग में करके रख सकते हैं क्या आप जानते हैं कि हमारे दिमाग के सेरिबिलिटिक्स में 10 से लेकर 14 बिलियन नफ्स पाये जाते हैं इससे भी मज़ेदारत बात तो यह है कि सारी सेल्ट एक खास तरीके से आर्डर के हिसाब से अरेंज है नफ्स अरेंजमेंड का यह तरीका हम इंसानों को फिस्कली और मेंटली काम करने के लाइक बना है हमारे इमोशनल और मेंटल इस्टिट के लिए हमारा ब्रेन ही जिम्मेदार होता है यह बिल्कुल सच है कि हम वाकई में सुचने की ताकत से ही अमीर बन सकते हैं अपने दिमाग में पाश्टि उथार्स को भरकर हम अपने लिए अच्छे मौके खुद ही ढोर सकते हैं अपने जुनून को हम असलियत में उतारकर अपने सपने पूरे कर सकते हैं हमारे अंदर वह पावर है कि हम तुरंत फैसले भी ले सकते हैं और हारने पर फिर से कोशिस कर सकते हैं और हम अपनी sexual energy इस्तेमाल करके अपनी creativity निखाने के लिए भी कर सकते हैं और यह सब हमारे इस छोटे से दिमाग के अंदर हो सकता है अगर आप रोज खुद को प्रेडित करने की practice करें तो अपने knowledge और अपने potential को बढ़ा सकते हैं और सफल होने के लिए आपको यही तो चाहिए अपने दिमाग के साथ सथ बाकियों के दिमाग की टाकत का इस्तेमाल करके भी आप बहुत कुछ हासल कर सकते हैं mental daily faith ही मूँकिन चीज है अगर आप अपने mastermind group के साथ मिलकर इस पर बारीकी से काम करें तो इसलिए आपस में discuss करें जिसे आप अपने विचारों को दूसरों के साथ बाट कर एक single brain की तरह सोच पाएं इस्तेमाल करें अपने brain के power का हमिसा से नए-नए idea से प्रेडित करते रहें जो कुछ भी आपने summary से सीखा उसे real life में apply करने की कोशिस करें और उसे अपने आदत में सुमार कर लें आप चाहे तो किसी भी chapter में जाकर फिर से उन बातों को दोहरा सकते हैं उन statement को money money conscious बनाएंगे तो आप अपने financial success से अब ज़्यादा दूर नहीं है इसी के साथ अमिर और successful बनने के लिए इन 13 steps का आखरी step है तो जब तक आप बाकी के 12 steps में महारत हासिल नहीं कर लेंगे तब तक आप 6th sense तक नहीं पहुंशकते हैं यह 6th sense हमारे subconscious mind का एक हिस्सा है जो हमारे creative imagination को समालता है यही हमें दुनिया की infinitive and intelligent से जोड़ती है कभी कभी हम विचारों को अपने दिमाग में flash की तरह देखते हैं जिसे hunches करते हैं और ऐसा ताव होता है जब हमारे 6th sense काम कर रही होती है लेकिन इसे हर कोई महसूस नहीं कर सकता बहुत गहराई से ध्यान लगाने से ही हम इसे achieve कर सके है जितने महान लोग हुए है जैसे कि Thomas Edison, Abraham Lincoln और Muhammad यह सब अपने 6th sense को यूज करके ही महान बन पाएं तो अपने इनी हंचस से उन्हें कुछ बड़ा करने की motivation मिलती रही यह 6th sense हमारे mental love, spiritual state दोनों को जोड़ती है यह एक medium की तरह होती है जो हमारे दिमाग को इस अनंत ब्रह्मांड के साथ connect करती है हमारी 6th sense ना केवल creative ideas देती है बलकि कई बार आने वाले खत्रों का इसारा भी कर देती है infinite intelligence वह power है जो दुनिया की हर चीज़ के कण यानि आइटम में होती है इसके अंदर पूरे ब्रह्मान की energy समाई होती है यही वह सकती है जिसे पानी हमेशा नीची की ओर बहता है रात के बाद दिन निकलता है और सरदी के बाद गैर्मी आती है इसी वज़ा से ब्रह्मान की हर चीज़ एक दूसर से किसी ना किसी रूप से जुड़ी है हम भी अपनी sixth sense की practice करके खुद को infinite intelligence के साथ जोड़ सकते हैं जैसा की सभी genius करते हैं हम भी अपने सपनों को material form में यानि की हकीकत बना सकते हैं क्योंकि हम इंसानों के पास ही सपने होते हैं इच्छाए होती हैं जो हमारे दिमाग को dominate करके रखती हैं हम अपनी हार या जीत को खुद चुन सकते हैं और अपने सोचने की पामर से सफलता को success को हासिल कर सकते हैं Success का रास्ता हमारे सपनों से ही सुरू होता है जैसे जैसे आप इन 13 steps पर आगे बढ़ते जाएंगे आपको wisdom मिलती जाएगी आपको success के लिए बहुत जुरूरी है कि खुद को और दूसरों को जाने और आखिर में successful आदमी इसला और नेचर और खुशियों की तरीके को समझ सकता है हम फिर कहते हैं कि आप जब चाहें इन 13 steps पर जाकर इन्हें दोहरा सकते हैं ताकि mind को प्रेरित करने के high level को आप पासकेंगे अब आपके पास 13 steps to riches हैं जिसके last chapter में आप सीखेंगे कि डर को अपने मन से कैसे दूर किया जाए क्योंकि जब तक आप इसे दूर नहीं करेंगे यह आपको एक limit में बात कर रखेगा और बिना इस डर को जीते अमीरी के राह पर आप पाउ नहीं बढ़ा सकते तो आईए जानते हैं डर के 6 भूतों को अपने मन से कैसे बगाए कुछ ऐसे चुपे हुए दूस्मान होते हैं जो हमें दौलत मन नहीं बनने देते और वह दूस्मान है असमंजस सक चिंता और निगेटिव ख्याल इसमें से एक भी ख्याल आपके मन में है तो बाकी खुद ही आ जाते हैं बिल्कुल बिन बुला है महमान की तरह तो जब तक आप इनसे लड़कर इन्हें दूर नहीं करेंगे यह आपको तंग करते रहेंगे कभी हां कभी ना और खुद पर यकिन ना होने से हमारे अंदर एक अजीब सा डर पैदा होता है हम यहां आपको ऐसे च्छे बेसिक दलों के नाम बता रहे हैं वह गरीबी कडर आलोचना कड सेहत का डर, खोने का डर, बुढ़ापे का डर और आखरी मौत का डर तो इनमें से डर हमारी काबिलियत को कम कर देता है उसे लिमिट में बादने लगता है मगर असलियत में ही यह सबी डर सिर्फ हमारे दिमाग की उपज है और कुछ नहीं इसका सीधा मतलब है कि इस डर पर काबू पाया जा सकता है यह अच्छी कबार है इस पर काबू पाया जा सकता है एक ऐसे चीज़ जिस पर पूरी तरह से हमारा कंट्रोल होता है और वह है हमारे थोट्स हमारे विचार जैसे ही कोई ख्याल हमारे दिमाग में आता है वह उसी वक्त फिसकल हो सकता है यही इसकी सबसे बड़ी power है जो ख्याल आपके दिमाग में घूम रहे होते हैं वही आपकी social professional और financial destiny बन जाती है जब आप लगातार बीमारी के बारे में सोचते हैं तो सच में बीमार पढ़ने लगते हैं यह मानी हुई बात है इसलिए तो कहते हैं कि हमें अपने willpower strong करनी चाहिए कुछ कोई आपकी अलोशना करे तो उसे दिल पर ना ले आपने willpower को critics से कमजोर ना होने दे उन्हें रिष्टेदारों की बिलकुल भी ना सुने जो आपसे कहते ही कि आपने यह कर ही नहीं सकते क्रिटिक्स की बातों पर धान देने से आपकी imagination बरबाद ही होगी यह आपकी confidence को भी कम करतेगा और individually तोर पर आपकी काबिलियत उभर नहीं पाएगी इसलिए अपने कानों को बंद कर लीजिए ताकि आप उनकी बाते ही सुनना सके अपने अंदर के सब दरवाजे उन लोगों के लिए बंद कर लीजिए जो आपको हर तरह से depressed या discouragement करते हैं खुद को हर चिंत भी नहीं जिसकी वज़े से आपको चिंता करनी पड़े अपने लिए मन की सांती और खुसिया चुने कहने का मतला बस सोचिये और अमीर बनिये तो इसी के साथ अब समरी हैं पर समाप्त होती है